सो स्टूडेंट ये रहे मेरे next question, question number 6, question number 8 and question number 9। 7 को मैं कर रहा हूँ स्किप, ये है आपके लिए होमवर्क। जिन क्वेश्चनों को मैं स्किप करने वाला हूँ वो आपके लिए होमवर्क है और होमवर्क भेजने का तरीका आपको पता है। सो, चलिए क्वेश्चन नंबर 6 को कैसे करने वाले हैं, वही स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म, क्योंकि यहाँ मुझे दिखाई दे रहा है कि ये क्या है, एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। यस, एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। स्टूडेंट ये अपने आप में एक बढ़िया क्वेश्चन है और एक बड़ा क्वेश्चन सा दिखाई देता है, क्योंकि यहाँ एक बड़ा सा नंबर है जिनका हमें फैक्टर्स फाइंड करना रहता है, जो कि आसान काम नहीं होता। ठीक है, अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो आप ओरली भी कर सकते हैं। चलिए, तो क्या है यहाँ, ए और बी और सी यहाँ है, here A is equal to minus one, minus one है यहाँ, B is equal to thirty five and C is equal to है वन फिफ्टी सिक्स। सो सबसे पहला स्टेप टारगेट सेट करना, तो A into C equal to क्या हो जाएगा आपका minus one into one fifty six, ये हो जाएगा आपका minus one fifty six. Step number 1 completed. Then चलिए आगे नेक्स्ट स्टेप, इनके दो फैक्टर्स को फाइंड करना जिनको मल्टीप्लाई करने पर तो मुझे माइनस वन फिफ्टी सिक्स मिले, लेकिन उनका एडिशन क्या हो, उनका एडिशन हो मेरा मिडिल टर्म के इक्वल 35 मिलना चाहिए। कैसे करने वाले हैं, हम करने वाले हैं जैसे कि पिछले क्वेश्चन को किए हैं वैसे ही फैक्टर्स फाइंड करने वाले हैं इस 156 के। तो फैक्टर्स फाइंड करते हैं, इस 156 के फैक्टर्स फाइंड करते हैं। सबसे पहले इसको किससे कटाएंगे, 2 से। सो 2 से टू सेवन ज़ार होगा आपका 14, 1 बचेगा टू एट ज़ार सिक्सटीन, फिर से 2 से जाएगा क्योंकि यहाँ है 8 और 8 है आपका इवन नंबर, तो टू थ्री ज़ार सिक्स, टू नाइन ज़ार। क्या अब ये 2 से जाएगा स्टूडेंट? बिल्कुल नहीं, 2 से नहीं जाएगा, तो ये जाने वाला है 3 से, थ्री वन ज़ार थ्री थ्री ज़ार। क्या 13 2 से या 3 से जाएगा? नहीं जाएगा, क्योंकि 13 है एक प्राइम नंबर, तो ये अपने आप से जाएगा 1 टाइम्स। सो कैसे करना है, अब हमारे पास कितने फैक्टर्स हैं 156 के, ये रहे मेरे पास फैक्टर्स। इनको बनाना है दो ग्रुप, इनका बनाना है दो ग्रुप। तो पहला ग्रुप बनेगा मेरा टू इंटू टू का, तो ये आ जाएगा आपका 4। दूसरा ग्रुप बनेगा मेरा थ्री इंटू थर्टीन का, तो ये बन जाएगा मेरा क्या थर्टी नाइन, तेरह तिया उनचालीस। सो मेरे पास 4, मेरे पास 39, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन क्या होना चाहिए, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन होना चाहिए 156 माइनस 156 के इक्वल। सो चलिए 39 इंटू फोर अगर मैं करूं तो फोर नाइन ज़ार थर्टी सिक्स, कैरी थ्री, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, और ट्वेल्व और थ्री होगा आपका फिफ्टीन। वन फिफ्टी सिक्स तो आ चुका है स्टूडेंट। अब खेल है आपके प्लस या माइनस साइन लेने का, माइनस साइन लेने का खेल है। मेरे पास माइनस है, इसका मतलब मैं क्या करने वाला हूँ, इन दोनों में से किसी एक में मैं माइनस साइन लगाने वाला हूँ। लेकिन किस में लगाएं ये डिसाइड करेगा आपका ये। मैं देख पा रहा हूँ कि ये जो 35 है पॉजिटिव है, तो ज़रा बताइए स्टूडेंट इनमें से मैं किस में लगाऊं, उनचालीस में या फोर में, थर्टी नाइन में माइनस साइन लगाऊं या फोर में। तो आप कहेंगे कि सर अगर मुझे पॉजिटिव वैल्यू चाहिए तो इन दोनों में से जो बड़ा होगा उसमें मैं क्या रखूंगा, पॉजिटिव साइन, और जो छोटा होगा उसमें माइनस साइन। सो यहाँ थर्टी नाइन रहने वाला है पॉजिटिव, और उसको अगर मैं फोर से ऐड करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा थर्टी फाइव। सो जो कि इक्वल होगा मेरे किसके, मिडिल टर्म के। और इसी का तो मुझे इंतज़ार था कि मुझे वो दो फैक्टर्स मिल जाए जिनका मल्टीप्लिकेशन क्या हो, जिनका मल्टीप्लिकेशन हो आपका minus thirty minus sorry minus one fifty six और जिनका एडिशन हो थर्टी फाइव। तो चलिए since since thirty nine into minus four आपका हो रहा है minus one fifty six and इन दोनों को ऐड करने पर हो रहा है thirty nine plus minus four आपका थर्टी फाइव, जो कि इक्वल है आपके मिडिल टर्म बी के। चलिए तो अब बारी आती है इस के मिडिल टर्म को स्प्लिट करने के, और स्प्लिट किस में करेंगे, हम करेंगे एक थर्टी नाइन वाले टर्म में और एक करेंगे माइनस फोर रहे ऐसा कुछ टर्म। चलिए तो minus y is equal to plus thirty five y plus one fifty six, इसको मैं लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ माइनस वाई साथ चलने वाला है, थर्टी फाइव को मैं लिख सकता हूँ thirty nine y minus four y, thirty nine y minus four y plus one fifty six. So चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट। आगे यहाँ है मेरे पास माइनस वाई स्क्वायर, यहाँ है मेरे पास plus y square, sorry plus y, यहाँ है मेरे पास कोफिशिएंट के रूप में माइनस वन, यहाँ है मेरे पास थर्टी नाइन, जो कि बिल्कुल अलग अलग हैं। इसका मतलब इन दोनों में से क्या कॉमन निकलने वाला है, इन दोनों में से कॉमन निकलने वाला है माइनस वाई। सो अंदर बच जाएगा यहाँ वाई स्क्वायर में से वाई बाहर चला गया तो वाई, और यहाँ बच जाएगा माइनस साइन बाहर है तो माइनस थर्टी नाइन। चलिए अब यहाँ से क्या कॉमन निकलेगा, यहाँ से y तो कॉमन नहीं निकल सकता, सो क्या निकलेगा स्टूडेंट, तो फोर और फोर के टेबल में आएगा ये कौन, कौन? ये 156 कितने टाइम्स में? तो ये आएगा आपका 39 टाइम्स में। सो यहाँ माइनस साइन सबसे पहले बाहर चला जाएगा और चला जाएगा 4, माइनस फोर अगर मैं कॉमन ले लूँ तो यहाँ बचने वाला है y, और माइनस साइन बाहर चला गया तो यहाँ बचेगा माइनस और यहाँ आएगा आपका 39। चलिए इसका मतलब मेरा स्टेप सही है, दोनों ही इक्वल, तो मैं जान जाऊंगा कि मैं सही जा रहा हूँ। सो चलिए स्टूडेंट यहाँ क्या हो जाएगा अब, माइनस वाई, यहाँ माइनस फोर और इन दोनों के साथ लगे हुए हैं y minus thirty nine, y minus thirty nine, तो दो की दोनों में ही क्या है, कॉमन है, तो मैं इसको ले लेता हूँ बाहर, तो अंदर बचेगा आपका minus y minus four. So minus y minus four, इसको मैं और क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं इन दोनों में से अगर मैं माइनस कॉमन ले लूँ तो इसको मैं लिख सकता हूँ y minus thirty nine into y minus four. ये रहे मेरा आंसर। यही मेरे क्या हैं, यही मेरे फैक्टर्स हैं स्टूडेंट, ये मेरे फैक्टर्स हैं। सो, इसको आप ज़रा अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा। और मैं फिर से एक बार रिपीट कर दूं कि अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए इस पर, इसके पूरे एक एक स्टेप, तो आप जाइए लेक्चर नंबर 13 पे, आई बटन पर उसका लिंक है या लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके एक बार ज़रूर देख लीजिए। चलिए इसको कैसे करना है, twelve x square minus twenty four plus twelve. यहाँ अगर मैं ए बी और सी की बात करूँ तो here a is equal to twelve and b is equal to है आपका minus twenty four and c is equal to plus twelve. A और सी को मल्टीप्लाई करके हम करते हैं टारगेट सेट, तो ए और सी को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ से ए इंटू सी आपका मिलेगा twelve into twelve equal to होगा आपका 144। अब इस 144 के क्या करना है, दो फैक्टर्स फाइंड करना है जिनका एडिशन मुझे क्या मिले, 24 के इक्वल, सॉरी माइनस ट्वेंटी फोर के इक्वल। तो अब अब मुझे यकीन है स्टूडेंट आप में इतना कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो गया होगा कि आप ओरली बता सकते हैं कि सर 144 किसका स्क्वायर होता है, 144 होता है आपका 12 का स्क्वायर, और 12 इंटू ट्वेल्व वन फोर्टी फोर। अगर मैं इसी में दोनों में माइनस साइन ले लूँ, अर्थात minus twelve into minus twelve, तब भी मुझे क्या मिलने वाला है, माइनस वन फोर्टी फोर मिलने वाला है। तो और उनको ऐड करूं तो माइनस और माइनस होगा आपका प्लस, और 12 और 12 हो जाएगा 24। कैसे, Minus twelve into minus twelve आपको मिलेगा वन फोर्टी फोर, और माइनस ट्वेल्व को अगर मैं माइनस ट्वेल्व के साथ ऐड करता हूँ तो मुझे मिलेगा माइनस ट्वेंटी फोर, और इससे मेरा स्टेप नंबर पूरा होता है, इससे मेरा स्टेप नंबर टू की शर्त पूरी होती है। इसका मतलब ये बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है। कैसे करेंगे हम इसके मिडिल टर्म को स्प्लिट, चूँकि minus twelve into minus twelve minus twelve is equal to होगा आपका one forty four and minus twelve plus minus twelve दोनों का ऐड करने पर आएगा आपका minus twenty four. So so twelve x square minus twenty four x plus twelve कैसे होगा इसके मिडिल टर्म को स्प्लिट, तो ये हो जाएगा twelve x square minus twelve x minus twelve x plus twelve. सारे में ही क्या कॉमन है, ट्वेल्व ट्वेल्व, तो दो दो का जोड़ा ले लेते हैं। इन दोनों में से क्या क्या निकल जाएगा, ट्वेल्व, दोनों में x है तो ट्वेल्व एक्स निकल गया। क्या बचेगा यहाँ, यहाँ बचेगा x, यहाँ बचेगा माइनस वन। सो यहाँ माइनस यहाँ प्लस, माइनस साइन कॉमन, दोनों में ट्वेल्व है, ट्वेल्व भी कॉमन, यहाँ बचेगा x, यहाँ बचेगा minus one, x minus one, x minus one, अब दोनों में कॉमन, तो x minus वन क्या हो जाएगा स्टूडेंट, ये हो जाएगा मेरा कॉमन निकल जाएगा, यहाँ बचेगा आपका ट्वेल्व एक्स माइनस ट्वेल्व। इसी को आप क्या लिख सकते हैं, इन दोनों में से फिर से कॉमन निकाल कर आप इसको लिख सकते हैं twelve into x minus one into x minus one. यही मेरा आंसर है स्टूडेंट। सो चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। मेरे पास क्वेश्चन नंबर नाइन, जहां six x square minus seven x minus three का मुझे क्या फाइंड करना है, मुझे फाइंड करना है फैक्टर्स। कैसे करेंगे, स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म्स के करेंगे। सो हियर ए की अगर मैं बात करूं तो यहाँ है मेरे पास सिक्स, बी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ है माइनस सेवन, और सी भी क्या है minus three. So A into C क्या मिल जाएगा मेरे को, ये मिल जाएगा six into minus three minus eighteen. ठीक है, टारगेट सेट कीजिए, माइनस एटीन लेके मुझे आना है किनके, दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करके, और उन्हीं को अगर मैं ऐड करूं तो मुझे क्या मिले, मिडिल टर्म मिले। सो, क्या आप ओरली बता पा रहे हैं? नहीं तो चलते हैं कैसे करना है।
एटीन के फैक्टर्स मुझे फाइंड करना है। टू से पहले डिवाइड करूँगा मैं तो ये जाएगा नाइन टाइम्स में, थ्री से जाएगा तो थ्री टाइम्स में, थ्री से जाएगा वन टाइम्स में, तो क्या मिल गया two into three into three. So अगला काम है इनके दो ग्रुप बनाना। चलिए एक ग्रुप मैं ले लेता हूँ ये, एक ग्रुप मैं ले लेता हूँ ये। अगर इन दोनों का ग्रुप बनाऊँ तो यहाँ से मुझे मिलेगा सिक्स और यहाँ से मुझे मिलेगा थ्री। सिक्स इंटू थ्री तो मुझे एटीन मिलता है स्टूडेंट, लेकिन क्या इनको ऐड करने पर, क्या इनको ऐड करने पर मुझे मिडिल टर्म मिलेगा minus seven? Six plus three करने पर माइनस सेवन आएगा? बिल्कुल नहीं। इसका मतलब ये जोड़ा मेरा फेल हो जाएगा, ये ग्रुप मेरा फेल हो जाएगा। तो क्या नेक्स्ट चलते हैं। अब मैं ले लेता हूँ थ्री इंटू थ्री और ये टू को अलग। सो क्या हो जाएगा, टू इंटू थ्री इंटू थ्री हो जाएगा नाइन, तो नाइन इंटू टू तो एटीन मिलता है, लेकिन उनको ऐड करने पर क्या मिल रहा है, उनको ऐड करने पर मुझे मिल रहा है इलेवन, जो कि मेरे मिडिल टर्म के इक्वल नहीं है। लेकिन मैं माइनस के साथ, माइनस साइन के साथ खेल के इसको क्या ला सकता हूँ, माइनस सेवन ला सकता हूँ। कैसे, मतलब देख रहे हैं कि आप इसके साथ कौन सा साइन है, माइनस साइन है। तो ज़रा बताइए इन दोनों के साथ मैं किसमें माइनस साइन लगा दूं कि मुझे क्या मिल जाए, मुझे मिल जाए माइनस सेवन, मुझे मिल जाए माइनस सेवन और मुझे मिल जाए माइनस एटीन। तो कैसे करेंगे, तो टू इंटू अगर मैं माइनस नाइन करता हूँ स्टूडेंट तो मुझे मिलता है माइनस एटीन। पहली शर्त पूरी कि दो नंबर्स फाइंड करना, दोनों का जो प्रोडक्ट हो वो ए इंटू सी के प्रोडक्ट के बराबर हो, दोनों का जो प्रोडक्ट है वो क्या होना चाहिए, माइनस एटीन हो गया पूरा। अब इन दोनों को ज़रा ऐड कीजिए, टू प्लस माइनस नाइन, तो प्लस और माइनस होता है आपका माइनस, तो नाइन में से टू गया, थ्री चूंकि नाइन के साथ लगा हुआ है माइनस साइन, तो जब मैं करूँगा two plus two plus minus nine तो ये मिलने वाला है माइनस सेवन। इसका मतलब मैं इन दोनों नंबर्स को कंसीडर कर सकता हूँ। तो टू और माइनस नाइन मेरा वो दो फैक्टर्स है जिसकी हेल्प से मैं इसके मिडिल टर्म को स्प्लिट करने वाला हूँ। Since nine into minus nine into two आपको मिल रहा है minus eighteen and minus nine plus two करने पर मिलता है माइनस सेवन, जो कि इक्वल है आपके मिडिल टर्म के, जो कि आपके इक्वल है मिडिल टर्म के। सो Six x square minus seven x minus three equal to, चलिए ब्रेक करते हैं इसके मिडिल टर्म को स्टूडेंट, क्या आएगा six x square minus nine x plus two x minus three. चलिए कॉमन लेते हैं, इन दोनों में से कॉमन आ जाएगा आपका थ्री एक्स, तो यहाँ बचेगा आपका टू एक्स, यहाँ बचेगा आपका नाइन सॉरी थ्री, प्लस यहाँ से दोनों में ही दोनों अलग अलग है, टू एक अलग नंबर, टू थ्री एक अलग नंबर, तो वन बाहर आएगा, तो यहाँ बचेगा two x minus three, two x minus three, two x minus three, दोनों में से two x minus three common, तो यहाँ बचेगा थ्री एक्स, यहाँ बचेगा प्लस वन। यही मेरा आंसर है। सो स्टूडेंट ये क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया। चलिए आगे के क्वेश्चन को देखते हैं।